13.0.6 का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे Redmi के Note 11 डिवाइस के लिए ग्लोबल में रोल आउट होना शुरू हो चुका है, जिसका साइज ओनली ऑन 71 MB देखने को मिलता है। और इसमें एक्चुअली में आपको क्या कुछ नज़र आता है, परफॉर्मेंस कैसा है, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके साथ करने वाला हूँ शेयर। इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें मेरे दोनों चैनल को, ताकि आपको कस्टम रोम और बाकी अपडेट से रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे, सबसे पहले जो कि हमारा सेटिंग होने वाला है, जहाँ पे आपको दिखाई देता है अबाउट फ़ोन, जहाँ पे दिखाई देता है 13.0.1, जहाँ पे आप देखोगे कि S G C M I X M है, जो कि हमारा ग्लोबल का अपडेट है, जिसे मैंने अपडेट कर रखा है, जिसमें आपको 11 मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है, Android 12 देखने को मिलता है और 13.0.6, जबकि इंडिया में 13.0.2 ही रिसेंटली आया है और बहुत लेट लतीफ़ मिला था इंडिया में, बट ग्लोबल में ये काफ़ी अपडेट प्रोवाइड कर चुका है लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ, Android 12 के साथ। वहीं पर अगर हम इसके व्हाट्स न्यू की बात करते हैं क्या है, तो यहाँ पे लिखा हुआ मिलता है optimize system performance, improve system security and stability. हर बार की तरह वही चीज़ें लिखी हुई मिलती है। और वैसे भी ये जो अपडेट है ओनली ऑन 71 MB का है, यानी काफ़ी स्मॉल पैकेज है, तो इसमें ज़्यादा कुछ तो आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, ये छोटा सा स्मॉल पैकेज आपके फ़ोन के परफॉर्मेंस को या तो बिगाड़ सकता है या फिर इम्प्रूव भी कर सकता है, इतना तो आपको दिखाई देगा ज़रूर। लेकिन हाँ, कुछ नया या पुराना ऐड करने की बात आती है तो इतने छोटे पैकेज में ये पॉसिबल नहीं हो पाता जब तक इस सिस्टम के ऐप्स के अपडेट आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को ना मिले, जो कि हमें यहाँ पे नज़र आते हैं। तो जैसे मैंने इसे अपडेट किया, मुझे कुछ सिस्टम के ऐप्स के अपडेट नज़र आए थे, जो कि स्टिल अभी आपके सामने नज़र आ रहे होंगे। तो इन्हें मैं फिर से अपडेट करने वाला हूँ, क्योंकि कुछ अपडेट हो गए थे, कुछ बाकी रह गए थे, तो इनकी वजह से कुछ कुछ और चेंज आपको दिखाई दे सकता है, क्योंकि स्मॉल पैकेज है बट यहाँ पे ऐप अपडेट होंगे तो इसमें कुछ नया देखने को मिल सकता है समटाइम और समटाइम नहीं। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे आपका जो सिक्योरिटी ऐप है ना, इसे भी आप अपडेट कर लेना गूगल वाला, क्योंकि ये आपका ओल्ड शो करेगा, तो अपडेट करोगे तो ये अक्टूबर पे चला जाएगा। इसका भी नवंबर का नहीं आया है, बट जब आएगा मैं आपको हर बार की तरह इन्फॉर्मेशन है जो दे दूंगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ भी आपको नया देखने को नहीं मिलता जो कि आप कहो कि इस अपडेट में ऐड किया गया है। बट एक्चुअली में हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की, कि परफॉर्मेंस कैसा है। और इस अपडेट में भाई Xiaomi प्रमोट कर रहा है फन मैक्स ऐप को, जो कि पहले से आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन जैसे ही OT update करोगे ये आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड हो जाएगा, जो कि सिर्फ और सिर्फ ग्लोबल यूजर्स के लिए नहीं, इंडियन यूजर्स के अपडेट में ये देखने को मुझे मिला है, जिसमें भी लेटेस्ट नवंबर के नाम पे सिक्योरिटी पैच प्रोवाइड किया जा रहा है। ये आपका आ जाएगा। साथ साथ यहाँ पे इस अपडेट के अंदर मैंने यहाँ पे जीली जो है ना, ये भी ऐप देखा है, जो कि पहले से नहीं था, बट OT update के बाद देखने को मिला। तो ये छोटा सा सिक्योरिटी पैच का अपडेट के नाम पे दो ऐप्स को यहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है, जिसे आप चाहो तो अनइंस्टॉल कर सकते हो, बट भाई ये मुझे सही नहीं लगा कि ये ऑटो डाउनलोड कर देता है प्ले स्टोर से और हमारा डेटा है जो खर्च कर देता है, तो ये नहीं होना चाहिए था, बट यहाँ पे हो रहा है। उसके बाद अगर बैटरी चार्जिंग की बात करें कि क्या बैटरी चार्जिंग में कुछ फर्क पड़ा है या नहीं, तो यहाँ पे आप देखोगे कि 31 मिनट में ये 58% चला जाता है चार्जिंग स्पीड, जो कि मुझे एक्चुअली में काफ़ी बेटर लगा है। तो यहाँ पे आपको बैटरी बैकअप तो भाई कुछ दिन के यूज के बाद ही पता चलेगा, लेकिन चार्जिंग यहाँ पे एक्चुअली में इंप्रूव हुआ है, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मिलने वाला है पहले वाले के कंपेरिजन में। साथ ही साथ यहाँ पे हम आते हैं अपने बाकी अदर टेस्टिंग रिजल्ट के ऊपर। तो यहाँ पे कई सारे मुझे ऐप्स के अपडेट मिले थे जो कि आप देख पा रहे हो, जो कि मैंने अपडेट किया है, जिसमें लॉन्चर है, मी अकाउंट है, गैलरी वगैरह है और म्यूजिक प्लेयर है। उसके बाद एल वन का तो आपको मिलता ही मिलता है, चार्जिंग स्पीड तो मैंने आपको शो कर ही दिया। और ये है हमारा गीकबेंच, जो कि पिछले अपडेट जैसा ही है, कोई खास यहाँ पे डाउन नहीं है, जो कि मुझे सही लगा। उसके बाद आता है हमारा जो कि अनटूटू, जो कि पिछले वाले अपडेट जैसा ही है, इसमें भी कोई डाउन या अप देखने को नहीं मिलता, स्टेबल है। उसके बाद मैंने 100 पे डाला और चेक किया, जो कि आप देखोगे कि नो सीपीयू थ्रोटलिंग डिटेक्ट करता है, जो कि पिछले टाइम भी करीब करीब इसके आसपास है जो आ जाता था, यानी हमारा जो परफॉर्मेंस है ना वो कांस्टेंट और स्टेबल देखने को मिलता है। तो ये चीज़ मुझे सही लगी कि भाई इसमें कोई ज़्यादा डाउन साइड नहीं देखने को मिलता। बाकी यहाँ पे मैंने गूगल का सिक्योरिटी ऐप अपडेट किया था, जो कि वन मई से अब अक्टूबर पे है जो स्विच हो चुका है। उसके बाद एक कॉमन बग जो कि धीरे धीरे वायरस की तरह हर एक Xiaomi Redmi के डिवाइस में फैल रहा है और ये कहाँ तक जाएगा भाई पता नहीं है, लेकिन सबसे पहले ये बग मैंने नोटिस किया था पोको एम टू प्रो के अंदर। उसके बाद इंडियन यूजर्स को Redmi के Note 11 में Android 12 का अपडेट मिला, उसमें भी सेम बग देखने को मिला था। और रिसेंटली जो ग्लोबल का अपडेट आया 13.0.6, उसके अंदर भी ये ऐड हो गया है, जो कि हमारा स्क्रीन ऑन टाइमिंग का है। पता नहीं ये जानबूझ के बग डाल रहे हैं या फिर इस फीचर्स को रिमूव करने का कोशिश कर रहे हैं, पता नहीं, ये आने वाले टाइम में ही कंफर्म हो पाएगा, क्योंकि हमारे ग्रुप के मेंबर ने भाई फीडबैक टीम से बात करी और उनका मानना यह है कि भाई एक बग है जो कि बाद में सॉल्व किया जाएगा, बट ये दो तीन अपडेट आने के बाद भी स्टिल देखने को मिल रहा है पोको एम टू प्रो के अंदर और Redmi के Note 11 इंडियन डिवाइस के अंदर। तो मुझे लगता है कि भाई इसे ये फिक्स नहीं कर रहे, इसे परमानेंट रखने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे आप आओगे तो देखोगे कि पहले आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिलता था, बट अब यहाँ पे ये गायब हो चुका है। और पहले क्या था पोको एम टू प्रो के अंदर कि आप अपने सिक्योरिटी ऐप को अनइंस्टॉल करते तो आपका स्क्रीन ऑन टाइमिंग दिखाई देता था, बट अब फिलहाल इसे बाय डिफॉल्ट अपडेट कर दिया गया है 7.1 के ऊपर, जिसे चाह के भी आप यहाँ पर डिसेबल नहीं कर सकते। और अपडेट करने की बात करें तो 7.1 के अलावा कोई भी लेटेस्ट सिक्योरिटी ऐप अपडेट नहीं आया है ग्लोबल यूजर्स के लिए, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम स्टिल आपको देखने को मिलेगा, जिसे आप चाह के भी फिक्स नहीं कर सकते, जबकि Xiaomi इसे खुद फिक्स नहीं करता। तो ये मुझे सबसे बेकार चीज़ लगी है जो कि आपको देखने को मिलेगा। तो इसे आप फिक्स कर सकते हो दूसरे तरीके से, जो कि आपको यहाँ पे डिजिटल वेलबींग का हेल्प लेना पड़ेगा, जो कि आप यहाँ पे देख पाओगे स्क्रीन ऑन टाइमिंग कितना यूज हुआ और कितना नहीं। और इसका आप चाहो तो विजेट्स भी जो लगा सकते हो अपने यहाँ पे विजेट सेशन में जाके, जो कि आपको मिलता है स्क्रीन ऑन टाइमिंग का डिजिटल वेलबींग का विजेट, जो कि ये रहा। तो इसे आपको लेके रखना पड़ेगा आपके होम स्क्रीन पे, तब जाके आपको पता चलेगा कि भाई एक्चुअली में यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग आपका क्या देखने को मिल रहा है। तो ये मुझे भाई सबसे बड़ा बेकार अपडेट लगा इन मामलों में, जो कि भाई बग नहीं था बट रिसेंटली यहाँ पे बग के रूप में आपको जब दिखाई देने लगा है। तो यहाँ पे मैंने भाई ओवरऑल सारी चीज़ें आपको जो बता दी है, और जैसा कि मैंने दिखाया था कि कुछ सिस्टम के ऐप्स अपडेट अभी होने बाकी थे, तो जिनमें भी जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट मुझे दिखाई दिया था उन्हें अपडेट कर लिया। और उनके अंदर नए चेंज की बात करें ना, तो ऐसा मुझे एक चेंज देखने को मिला है, वो है नोटपैड के अंदर, जो कि रिसेंटली मैंने ऐप्स अपडेट वाले वीडियो में आपको बताया था, जो कि यहाँ पे एक फोल्डर का एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है जो कि पहले दिखाई नहीं देता था। जहाँ पर आप इस तरीके से एक नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हो, जो भी चाहो जिस तरीके से, इस तरीके से। तो मैं कुछ यहाँ पे ऐसे क्रिएट कर रहा हूँ। उसके बाद मैं बैक करूँगा तो आप देखो ऊपर एक टैब लाइनिंग देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आप इस तरीके से क्लिक करके उस फोल्डर के अंदर क्या कुछ आपने सेव करके रख रखा है वो आप चेक कर सकते हो। तो एक नया ऑप्शन अब आपको यहाँ पे दिखाई देता है जो कि पहले ऐड नहीं हुआ था हमारे नोटपैड के अंदर। तो जैसा कि मैंने कहा कि स्मॉल पैकेज में ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया जा सकता, लेकिन सिस्टम ऐप अपडेट देके ये चीज़ें इंप्रूव की जा सकती है, जो कि यहाँ पे नोटपैड के अंदर आपको दिखाई देगा। इसके अलावा यहाँ पे सिस्टम यूआई प्लगइन वगैरह में कुछ भी मुझे नया चेंज देखने को नहीं मिला। स्टिल यहाँ पे भाई ब्लर इफेक्ट्स वगैरह आपको जो देखने को नहीं मिलता, जिसलिए आपको एक थीम अप्लाई करना पड़ेगा तब जाके आपका ब्लर इफेक्ट आएगा। और वहीं पे गैलरी भी हमारा अपडेट हुआ है, तो गैलरी के अगर सेटिंग में आते हैं तो कुछ भी नया दिखाई नहीं देता। और अगर हम इसके एडिट के ऑप्शन पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको ज़्यादा चीज़ें जो देखने को नहीं मिलती है, सब कुछ पहले जैसे ही दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको स्टेबिलिटी ही इंप्रूवड है जो दिखाई देता है, इससे ज़्यादा कुछ यहाँ पे आपको दिखाई नहीं देगा गैलरी के अंदर। तो सब कुछ पहले जैसा ही यहाँ पे आपको जो दिखाई देने वाला है, सिवाय एक चीज़ के जो कि हमारा नोटपैड है। तो बस ये एक छोटा सा अपडेट था जो कि आपको जल्दी देखने को मिलेगा, तो आप वेट करो और जब आए जब आप अपडेट कर लेना, क्योंकि इसमें परफॉर्मेंस डाउन साइड नहीं हुआ है, सब कुछ यहाँ पे प्लस पॉइंट ही देखने को मिलता है। लेकिन एक बग है जो कि स्क्रीन ऑन टाइमिंग का, जिसे कैसे ठीक करना है वो मैंने आपको बता दिया। साथ साथ यहाँ पे दो ऐप्स को प्रमोट किया जा रहा है, जो कि हमारा जीली और यहाँ पे फन मैक्स था, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.